तेंदुए के बारे में कुछ आश्चर्यजनक और रोचक तथ्य गुपचुप और मायावी, शायद इस खूबसूरत प्राणी को परिभाषित करने के लिए दो सबसे आम और उपयुक्त गुण होंगे। तेंदुआ पेंथेरा पार्ड्स फेलिडे परिवार का एक सदस्य है। भारतीय तेंदुआ पेंथेरा पार्ड्स फुस्का तेंदुए की एक उप प्रजाति भारतीय उपमहाद्वीप में व्यापक रूप से फैली हुई है। दुनिया भर में तेंदुए उष्णकटिबंधीय वर्षावनों से लेकर शुष्क पर्णपाती वनों तक, घास के मैदानों से लेकर रेगिस्तानों और पहाड़ों तक फैले हुए हैं। भारत में वे अधिकांश जंगलों में व्यापक रूप से वितरित हैं, लेकिन इस शर्मीले प्राणी को पहचानना काफी मुश्किल काम हो सकता है क्योंकि वे छलावरण में चैंपियन हैं। 2015 में पहली बार भारत में तेंदुओं की गिनती की गई, जिसमें अनुमान लगाया गया कि उनकी आबादी 7910 थी। इस गणना में कुछ आवासों को शामिल नहीं किया गया और जनगणना में उच्च हिमालय, गुजरात, राजस्थान और पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों और पूरे पूर्वोत्तर को शामिल नहीं किया गया। जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में भारतीय तेंदुओं की संख्या सबसे अधिक 1817 है। अधिकांश तेंदुए हल्के भूरे रंग के होते हैं जिन पर विशिष्ट काले धब्बे होते हैं जिन्हें रोसेट कहा जाता है क्योंकि वे गुलाब के समान दिखते हैं या गुलाब के आकार से मिलते जुलते हैं। कई बार तेंदुओं का रंग गहरा गहरा होता है और ऐसा उनके मेलानिस्टिक होने के कारण होता है। अतिरिक्त काले वर्णक मेलेनिन के कारण धब्बों में अंतर करना कठिन हो जाता है। इन्हें आमतौर पर ब्लैक पैंथर्स, काले तेंदुए के रूप में जाना जाता है। वही रुडयार्ड किपलिंग की द जंगल बुक के सबसे आश्चर्यजनक पात्रों में से एक है जिसका नाम बघीरा है। कहा जाता है कि मध्य प्रदेश में पेंच राष्ट्रीय उद्यान में भारतीय तेंदुओं की अच्छी खासी आबादी है, जिसमें कुछ काले तेंदुए भी शामिल हैं। काले तेंदुए को केवल तेलिया और ख्वासा बफर में देखा जाता है और वह भी 10 टू 15 दिनों में एक बार होता है। काले या मेलेनिस्टिक तेंदुओं को देखने के लिए वन्यजीव प्रेमी महाराष्ट्र के ताडोबा राष्ट्रीय उद्यान का भी रुख करते हैं। हालांकि ताडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व में मेलानिस्टिक तेंदुआ, जिसे अक्सर ब्लैकी के नाम से जाना जाता है, एक दुर्लभ दृश्य है। काले तेंदुओं के शरीर में अत्यधिक मेलेनिन वर्णक मौजूद होने के कारण उनके कोट का रंग गहरा होता है। ताडोबा में रिपोर्ट किए गए दो व्यक्ति पूरी तरह से उदासीन नहीं हैं। वे आंशिक रूप से मेलेनिस्टिक हैं, जिसका अर्थ है कि उनकी त्वचा पूरी तरह से काली नहीं है और रोसेट अभी भी दिखाई दे रहे हैं। तेंदुए रात्रिचर होते हैं और दिन के दौरान वे आमतौर पर पेड़ों पर आराम करते हैं। अपने अधिकांश जीवन काल में वे एकांत जीवन जीना पसंद करते हैं, विशेष रूप से पुरुष। संभोग का समय अपवाद है। तेंदुए आमतौर पर साल भर संभोग करते हैं। गर्भधारण की अवधि 90 टू 105 दिनों की होती है और औसतन कूड़े का आकार 1 से 3 तक होता है। एक भारतीय नर तेंदुए का वजन 30 टू 70 किलोग्राम के बीच हो सकता है, जबकि मादा का वजन 28 टू 60 किलोग्राम के बीच हो सकता है। तेंदुए बहुत फुर्तीले और तेज होते हैं। वे 36 मील प्रति घंटे से अधिक की गति से दौड़ सकते हैं, 20 फीट से अधिक छलांग लगा सकते हैं और 10 फीट तक छलांग लगा सकते हैं।
तेंदुए अच्छे तैराक होते हैं और उनकी सुनने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। दौड़ते, कूदते, तेजी से मुड़ते या छलांग लगाते समय संतुलन बनाने में तेंदुए की पूंछ बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। एक नर तेंदुआ अपने वजन से दोगुने वजन के शव को खींच सकता है। तेंदुओं की आवाजें अलग अलग होती हैं। वे दहाड़ सकते हैं और यहाँ तक कि गुर्राने के लिए भी जाने जाते हैं। बिल्ली के बच्चे के परिपक्व होने के साथ उनके बच्चे के धब्बे अधिक उल्लेखनीय रोसेट में बदल जाते हैं। मनुष्यों के साथ बढ़ते संघर्ष, अवैध शिकार और निवास स्थान का नुकसान भारत में तेंदुओं के लिए सबसे बड़ा खतरा है। भारतीय तेंदुओं को भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची वन में सूचीबद्ध किया गया है और आईयूसीएन रेड लिस्ट में खतरे के निकट के रूप में सूचीबद्ध किया गया है।